हेलो स्टूडेंट, चलिए आप लोगों का तो लेसन पढ़ाई हो गया, अब बचता है इसका क्वेश्चन आंसर। नहीं, इस लेसन का क्वेश्चन आंसर हम लोग देखना है। रासायनिक अभिक्रियाएँ एवं समीकरण, इसका हम लोग संपूर्ण क्वेश्चन आंसर देखेंगे, ठीक है। इसके लेसन में आपका जितना है, एक्सरसाइज में जितना है, सभी क्वेश्चन आंसर को आज कंप्लीट कर देंगे, फिर नेक्स्ट क्लास में नया लेसन। ओके, चलिए पहला क्वेश्चन है आपका, वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? पहले क्वेश्चन आप स्क्रीन पर ढंग से देखिए, नहीं ठीक है, ठीक दिख रहा है आप लोगों को, ओके। तो वायु में जलाने से पहले मैग्नीशियम रिबन को साफ क्यों किया जाता है? ठीक है, देखिए कहता है ये कि मैग्नीशियम एक बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है और संग्रहित करते समय यह ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है ताकि इसकी सतह पर क्या हो, मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक परत बन सके। तो मैग्नीशियम ऑक्साइड की यह परत क्या होती है, अस्थायी होती है और ऑक्सीजन के साथ मैग्नीशियम की अधिक अभिक्रिया को वह रोकती है। लेकिन मैग्नीशियम रिबन की इसी परत को हम क्या करते हैं, हटाने के लिए क्या करते हैं, रेत कागज का उपयोग करते हैं, उससे घस के उस लेयर को हम हटा देते हैं, जिससे कि अंतर्निहित धातु को वायु, वायु के संपर्क में लाया जा सके, तब वो क्या होगा, जलेगा। इसीलिए हम लोग उसको जलाने से पहले क्या करते हैं, उसके रिबन को साफ करते हैं, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। निम्नलिखित रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण लिखिए। बैलेंस्ड समीकरण लिखना है आपको, बैलेंस्ड इक्वेशन लिखना है, ठीक है। पहला क्या है देखिए आप, hydrogen plus chlorine, hydrogen chloride, ठीक है। ये है हाइड्रोजन और ये हम देख रहे हैं क्लोरीन। यहां पर दो हाइड्रोजन है, दो क्लोरीन है, है ना। इसीलिए यहां क्या कर दिया हम, टू एच सी एल, दो हाइड्रोजन हो गया और क्लोरीन भी हो गया, यही संतुलित समीकरण कंप्लीट हो गया ये, ठीक है। दूसरा बोल रहा है आपका barium chloride plus aluminium sulphate, barium chloride aluminium sulphate, ठीक है। क्या बनाता है ये, बेरियम सल्फेट बनाता है और एल्यूमिनियम क्लोराइड बनाता है, ये देख रहे हैं हम, ठीक है। तो इसमें हम देख रहे हैं ये भी आपका बैलेंस किया हुआ है, इसको हम लोग थ्री मॉलिक्यूल ले लिए किसका, बेरियम क्लोराइड का, ठीक है। और तो यहाँ देखिए अपने आप बैलेंस हो गया ये।
कहने का मतलब है कि इधर जितनी भी संख्याएं हैं उधर भी उतनी ही संख्याएं होनी चाहिए। तीसरा है आपका सोडियम और जल, Na2 हो गया सोडियम, H2O हो गया जल। क्या बनाता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन बनाता है। तो हम क्या करते हैं कि Na, Na यहां कितना है? दो है, यहां पर भी दो हो गया आपका। H2O, H two to जा फोर, चार ठो H हो गया। तो यहाँ देखिए, ध्यान दीजिए, दो H आपका यहाँ है इसमें और दो H आपका यहाँ पे है, फोर H हो गया। ऑक्सीजन भी कितना है यहाँ? एक है, लेकिन सामने में दो है, इसका मतलब दो ऑक्सीजन है। तो दोनों ऑक्सीजन कहाँ आ गया? यहाँ पे आ गया। ये इक्वेशन आपका संतुलित हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं हम लोग। निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए उनकी अवस्था के संकेतों के साथ संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। ठीक है, अब यहां देखिए दिया हुआ है, जल में बेरियम क्लोराइड तथा सोडियम सल्फेट के विलयन अभिक्रिया करके सोडियम क्लोराइड का विलयन तथा अघुलनशील बेरियम सल्फेट का अवक्षेप प्राप्त होता है। अब क्या बोल रहा है देखिए, जल में बेरियम क्लोराइड तथा सोडियम सल्फेट के विलयन, ठीक है, बेरियम क्लोराइड और सोडियम सल्फेट जलीय, इसलिए यहाँ पर ए क्यू लिख दिए हैं एक्वस, यहां भी ए क्यू लिखा हुआ है, इसका मतलब ये जलीय है। अगर एस रहेगा तो वो सॉलिड हो जाएगा और एल रहेगा तो वो लिक्विड हो जाएगा, जल, ठीक है। अच्छा, एस जी रहेगा तो गैस हो जाएगा और एस रहेगा तो सॉलिड हो जाएगा और ए क्यू रहेगा तो वो लिक्विड हो जाएगा। ठीक है, तो यहां पर क्या हो रहा है कि BaCl2 मतलब बेरियम क्लोराइड और Na2SO4 sodium sulphate, ये क्या करता है, जब इसे प्रतिक्रिया होता है तो क्या बनाता है, BaSO4 मतलब बेरियम सल्फेट बनता है, नहीं, और साथ साथ में NaCl sodium chloride बनता है। ठीक है, तो ये क्या है, बेरियम सल्फेट S मतलब सॉलिड ठोस बनता है और NaCl क्या बनता है, यहाँ देखिए एक्वस बनता है, या जो AQ लिखा हुआ है मतलब वो जलीय घोल है। अगला देखिए सोडियम क्लोराइड का विलयन मतलब sodium chloride NaOH sodium hydroxide का विलयन और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का विलयन HCl का एक्वस। ठीक है, दोनों क्या बनाता है, NaCl sodium chloride बनाता है और जल बनाता है। सोडियम क्लोराइड हो गया वो जलीय हो गया और H2O जो हो गया वो क्या हो गया, वो रहता है आपका लिक्विड फॉर्म में, ये क्या कहते हैं एयर में रहता है, ये गैस गैसीय फॉर्म में रहता है। ठीक है, तो यहां पर हम लोग देखते हैं कि विलयन था जल बनाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हम लोग देखते हैं क्या कि ये अगला क्वेश्चन हम लोग फिर देखिए, इसमें किसी पदार्थ X के विलयन का उपयोग सफेदी करने के लिए होता है। मान लिया जाए कोई पदार्थ है X, उसका विलयन का उपयोग हम लोग सफेदी करने के लिए करते हैं, तो पदार्थ X का नाम तथा इसका सूत्र लिखिए।
और ऊपर दो और एक में लिखिए एक्स की जल की साथ अभिक्रिया भी लिखिए, ठीक है। अब देखिए तो ये बोल रहा है कि ये पदार्थ एक्स का नाम क्या हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, और इसका सूत्र क्या हो गया, CaO हो गया, ठीक है। इसका उपयोग हम लोग सफेदी करने के लिए करते हैं, ठीक है। और कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करता है, बुझे हुए चूने कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का निर्माण करता है। आप लोग देखते हैं ना, चूना में हम लोग जब पानी मिलाते हैं तो कैसे खौलने लगता है, वो खौलता है ना, और उसको हम लोग क्या करते हैं, सफेदी करने के लिए उसका उपयोग हम लाते हैं, लाते हैं ना। तो उसका नाम आपका हो गया क्या, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, सूत्र हो गया CaO हो गया। और दूसरा है पदार्थ एक्स का नाम था, इसके सूत्र लिखिए, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है ऊपर एक में लिखिए एक्स की जल के साथ अभिक्रिया। तो यहां देखिए कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो जल के साथ तीव्रता से अभिक्रिया करके बुझे हुए चूने का निर्माण करता है, CaO प्रतिक्रिया करता है जल से मिलने के बाद क्या हो जाता है वो फिर Ca नहीं तो Ca क्या हो गया, कैल्शियम हो गया, और OH का होल टू जब करते हैं तो हाई ऑक्साइड हो गया, तो क्या हो गया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो ये CaO बुझा हुआ चूना हो गया, और CaOH2 जिसको हम लोग क्या कहते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, वो बुझा हुआ चूना हो गया, ठीक है। ये बिना बुझा हुआ चूना और वो बुझा हुआ चूना, ठीक है। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव, जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? ध्यान दीजिएगा, लोहे के कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाने पर उसका रंग क्यों बदल जाता है, ठीक है। तो कहता है क्या कि जब लोहे के कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबाते हैं तब लोहे ने, जिसको हम लोग आयरन भी कहते हैं ना, दूसरे तत्व जैसे कॉपर को कॉपर सल्फेट के विलयन से क्या करता है, उसको विस्थापित कर देता है, हटा देता है। इस प्रकार कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग क्या होता है, बदल जाता है। यहां देखिए इक्वेशन में बताया गया है, ठीक है। देखिए ये इक्वेशन है आपका, यहां पर देखिए Fe फेरस कहिए या आयरन कहिए या लोहा कहिए, जो कहिए आप इसको, और CuSO4 नहीं, तो ये CuSO4 क्या हो गया, कॉपर सल्फेट, ठीक है। तो दोनों में क्या होता है, ये क्या कि Fe जो है Cu को ये विस्थापित करके हटा दिया यहाँ पर, ठीक है, और उसके जगह पर ये Cu को हटाकर ये Fe जो है उसके जगह पर जाके बैठ गया। यही कारण होता है क्या कि उसका रंग बदल जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स चलिए, निम्न अभिक्रियाओं में उपचयित तथा अपचयित पदार्थों की पहचान कीजिए। इसमें कौन उपचयित हुआ है और कौन अपचयित पदार्थ है, ठीक है। Four N A plus O two, तो सोडियम का ऑक्सीजन से संयोजन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। Na और O2 को हम लोग संयोजित कर रहे हैं, इसलिए सोडियम का क्या हो रहा है, सोडियम यहाँ उपचयित हो रहा है, ठीक है। और ऑक्सीजन का संयोजन एक धातु के साथ हो रहा है, इसलिए ऑक्सीजन का क्या हो रहा है, वो अपचयित हो रहा है। यहाँ देखिए Na और O2, यहाँ क्या बना दिया, Na2O बना दिया, ठीक है। दूसरा है आपका कॉपर ऑक्साइड से ऑक्सीजन अलग हो रहा है। यहां दूसरे में जहां देखिए जब कॉपर हो गया यहां पर ऑक्सीजन यहां भाग गया, यहां पर यहां से ऑक्सीजन है यहां, लेकिन यहां ऑक्सीजन चीजों के साथ नहीं है। इसका मतलब कॉपर ऑक्साइड से क्या हो रहा है और हाइड्रोजन दोनों को हम लोग कर रहे हैं, तो कॉपर ऑक्साइड से ऑक्सीजन अलग हो रहा है, इसलिए कॉपर ऑक्साइड अपचयित हो रहा है, और हाइड्रोजन से ऑक्सीजन का संयोग हो रहा है, इसलिए हाइड्रोजन का उपचयन हो रहा है, ठीक है। समझ गए इसको, क्लियर है। चलिए अब सात नंबर क्वेश्चन, नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन सत्य है। अब यहां देखिए टू पीबीओ, ठीक है, पीबीओ क्या हो गया, लेड ऑक्साइड हो गया, नहीं सीसा, पीबी को हम लोग सीसा हुआ, ठीक है, और सी कार्बन, तो क्या बनता है, पीबी बनता है और कार्बन डाइऑक्साइड अलग हो जाता है। तो इस प्रतिक्रिया में क्या हो रहा है, तो इस प्रतिक्रिया में क्या हो रहा है, सीसा अपचयित हो रहा है, हो रहा है ना, क्योंकि जो पीबी जो है पीबीओ था तो इसलिए ओ निकल गया, तो पीबी बच गया, तो ऑक्सीजन निकल गया, इसका मतलब सीसा क्या हो रहा है, अपचयित हो रहा है, और कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है। यहां कार्बन है, ये ऑक्सीजन को ले लिया, CO2 बन गया, इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड क्या हो रहा है, उपचयित हो रहा है। सीसा अपचयित हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है, ए और बी नहीं, तो आंसर ए और बी कहां दिया हुआ है, देखिए नंबर वन में दिया हुआ है, यहां पर ए और बी दिया हुआ है, इसका मतलब आंसर क्या हो गया आपका, नंबर वन। ओके, चलिए अगला question, F E two O three plus A two A L, A L two O three plus two F E, ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है। तो इसमें देखिए ऊपर में जो प्रतिक्रिया हुई है, यहां देख रहे हैं हम लोग एफ ई जो है यहां पर है और यहां ए एल से प्रतिक्रिया कर रहा है, तो एफ ई क्या कर रहा है, तो ए एल एफ ई को हटा रहा है, विस्थापित कर रहा है दूसरी जगह, इसलिए ये विस्थापन अभिक्रिया हुआ, इसके लिए इसका आंसर क्या हो गया, विस्थापन अभिक्रिया। एफ ई जो है, ए एल जो है वो एफ ई को हटा रहा है, उसके स्थान पर अपने बैठ रहा है, विस्थापित कर रहा है उसको, इसलिए इसका आंसर क्या आंसर हो गया, विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट, लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, सही उत्तर पर निशान लगाएं। तो लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अगर हम लोग डालते हैं तो क्या होता है, हाइड्रोजन गैस एवं आयरन ऑक्साइड बनता है।
ठीक है, अब ये हो गया आपका नंबर ए, हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। संतुलित समीकरण, रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है, इसको तो आप लोग एकदम बहुत मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मान के चलिए। ठीक है, देखिए, एक संतुलित रासायनिक समीकरण में किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के उत्पाद तत्वों के परमाणुओं की संख्या अभिकारक तत्वों के परमाणुओं की संख्या के बराबर होता है। ठीक है, द्रव्यमान के संरक्षण का नियम का पालन करने के लिए रासायनिक समीकरण का संतुलित होना आवश्यक है। दो अंश क्वेश्चन है इसमें। पहला है संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, एक संतुलित रासायनिक समीकरण में किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के उत्पाद तत्वों के परमाणुओं की संख्या अभिकारक तत्वों के परमाणु संख्या के बराबर होती है, मतलब अभिकारक और उत्पाद दोनों बराबर होता है। ये आपका संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है, इसका आंसर हो गया। दूसरा क्वेश्चन है इसी में, रासायनिक क्या है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है? तो रसायन बोलता है क्या कि द्रव्यमान के संरक्षण का नियम का पालन करने के लिए रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित कथनों को रासायनिक समीकरण के रूप में परिवर्तित कर उन्हें संतुलित कीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है। ठीक है, क्या है, निम्नलिखित कथनों को रासायनिक समीकरण के रूप में परिवर्तित कर उन्हें संतुलित कीजिए। पहला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करके अमोनिया बनाता है। नाइट्रोजन N2 हो गया, हाइड्रोजन H2 हो गया, दोनों संयोग करके क्या बनाता है, NH3, यही हुआ अमोनिया। ठीक है, अब अगला है हाइड्रोजन सल्फाइड। ठीक है, और गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड क्या हुआ, ये हम लोग देख रहे हैं H2S hydrogen sulphide, और ये क्या हुआ O2, वायु हो गया, ऑक्सीजन हो गया, दोनों क्या बनाता है, जल बनाता है, और क्या बनाता है, ये सल्फर डाइऑक्साइड का निर्माण करता है। सिंपल है, कुछ नहीं है इसमें। चलिए अगला है, एल्युमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरियम क्लोराइड, एल्युमिनियम क्लोराइड एवं बेरियम सल्फेट का अवक्षेप प्राप्त होता है। ठीक है, अब यहाँ देखिए BaCl2 हो गया, हो गया ना, तो ये क्या हो गया आपका बेरियम सल-, बेरियम क्लोराइड हो गया, और A L two S O four क्या हो गया, एल्युमिनियम सल्फेट हो गया। तो ये क्या करता है, क्या बनाता है, एल्युमिनियम क्लोराइड बनाता है, और ये से A L C L three बनाया, ये एल्युमिनियम क्लोराइड हो गया, और बी ए एस ओ फोर मतलब बेरियम सल्फेट का अवक्षेप प्राप्त होता है, मतलब इसमें कुछ अवशेष प्राप्त हो जाता है। ठीक है, अगला है पोटासियम धातु जल के साथ अभिक्रिया करके पोटासियम हाइड्रोक्साइड एवं हाइड्रोजन गैस देती है।
अब देखिए पोटासियम धातु, पोटासियम की हो गया, यहाँ देखिए के हम ले लिए हैं, धातु जल से H2O से प्रतिक्रिया किया है, तो के किससे प्रतिक्रिया किया है, H2O से कर किया है, तो क्या बनाएगा, यहाँ के ओ एच हो जाएगा, के ओ एच हो गया, नहीं इसको हम क्या कहते हैं, पोटासियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं, और हाइड्रोजन गैस देती है एच टू जी दी है, गैस हो गया, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित रासायनिक समीकरण को संतुलित कीजिए, इसको हमको संतुलित करना है, ठीक है। यहां देखिए हाइड्रोजन कितना है, पहले सबसे पहले हमको काउंट करना होगा, यहां हाइड्रोजन कितना है, वन है, और यहां हाइड्रोजन कितना है, टू है, टू वन थ्री। इसका मतलब कि इधर भी हमको थ्री हाइड्रोजन लाना होगा, लाना होगा ना। तो यहां देखिए टू हाइड्रोजन हो गया, हो गया ना, तो टू हाइड्रोजन यहां है और यहां पर आपका कितना हो गया, फोर हो गया, और वही फोर हाइड्रोजन कहाँ हो गया, यहाँ देखिए यहाँ पर फोर हो गया। फिर देखिए नाइट्रोजन क्या है यहाँ पर वन है, तो नाइट्रोजन यहाँ हुआ है, यहाँ पर वन है, देखिए यहाँ पर नाइट्रोजन कितना है, वन ही है, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीजन यहाँ थ्री है और थ्री और ऑक्सीजन यहाँ पर कितना है आपका टू है, थ्री और टू फाइव ऑक्सीजन है, है ना। तो यहाँ देखिए नहीं, यहाँ पे थ्री टू या सिक्स, सिक्स ऑक्सीजन है यहाँ, सिक्स और टू एट, आठ ऑक्सीजन है। तो यहाँ देखिए तीन ऑक्सीजन गुना दो, तीन दूनी छह ऑक्सीजन हो गया, और यहाँ दो ऑक्सीजन हो गया, छह दो आठ ऑक्सीजन हो गया। तो इस तरह से हमको क्या है, सबको संतुलित करना है। जितना आपका इस साइड में होगा उतना आपका इस साइड में भी होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले मैक्सिमम नंबर को देखिए कि मैक्सिमम नंबर कितना है, उस मैक्सिमम नंबर को हमको संतुलित करना होगा। कम जो है उसको हम बढ़ा सकते हैं, लेकिन जो बढ़ा हुआ है उसको कम नहीं कर सकते। जैसे यहां पर देखिए Na नहीं, Na है, NaOH है, H2OSO4 से प्रतिक्रिया करता है, क्या बनाता है, Na2SO4 बनाता है और 2H2O बनाता है। तो इतना बनने के बाद क्या करना है कि हमको सबसे पहले देखना होगा कि यहाँ Na2 बना है, तो Na2 को दो NO2 को करने के लिए यहाँ हम क्या किए हैं, देखिए 2 आगे कर दिए हैं। जब 2 आगे किए तो O भी बढ़ गया दो और H भी बढ़ गया दो, तो H तो दो यहाँ पर ऑक्सीजन एक हो गया और यहाँ ऑक्सीजन चार हो गया, चार दो छह ऑक्सीजन हो गया, तो यहाँ चार ऑक्सीजन है और दो ऑक्सीजन यहाँ हो गया, छह हो गया। तो इस प्रकार करके इसको हमको संतुलित करके चलना पड़ता है। अब यहाँ देखिए NaCl plus AgNO3 है, क्या बनाएगा, AgCl बनाएगा और NaNO3 बनाएगा, ठीक है। तो जब यहाँ हम देख रहे हैं कि NaCl है और AgNO3 है, तो AgCl बना रहा है और NaNO3 बना रहा है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि यहाँ Na single है, यहां भी Na सिंगल का ही यूज हुआ। फिर यहाँ देखिए Cl एक है तो यहाँ भी Cl एक ही लग रहा है। फिर देखिए यहाँ पर Ag कितना है, एक है, तो यहाँ भी Ag एक ही लग रहा है। NO3 यहाँ थ्री है, यहाँ NO3 भी थ्री है, इसीलिए इसमें हम कहीं कोई बदलाव नहीं किए हैं। कहीं देख रहे हैं किसी के आगे दो तीन लिखा हुआ है, जब देख रहे हैं इसी में दोनों बराबर हो रहा है तो क्यों संख्या बढ़ाया जाए, इसलिए संख्या इसमें नहीं बढ़ा। अगला देखिए B A C L two plus H two S O four, B A S O four बनाता है और टू एच सी एल बनाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन में ही आपका दिया हुआ है, इसको आपको बनाना नहीं है, यहाँ क्वेश्चन में ही आपका क्लियर दिया हुआ है। अब B A C L two है तो बी ए एक है तो यहाँ भी बी ए एक आ गया, यहाँ सी एल टू दो है तो यहाँ सी एल टू देखिए सी एल सिंगल है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका सी एल है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर देखिए B A C L two है, देख रहे हैं ना, तो सी एल यहाँ पर कितना है आपका दो है, इसलिए यहाँ पर हमको दो करना पड़ गया टू एच सी एल। इस दो के कारण यहाँ एच सी एल एक ही है, इसलिए इस सी एल के कारण यहाँ पर हमको दो लिखना पड़ गया। इसका मतलब एक हाई एच सी एल एच और बढ़ गया, तो एक एच जो बढ़ गया, अब वो यहाँ देखिए एच कितना है, दो एच है, है ना, इसी एच को यहाँ पर टू एच हम कर दिए, तो इस प्रकार ये बैलेंस्ड हो जाता है। कुछ कीजिएगा, एक्सरसाइज करते जाइएगा इसका, तो संतुलन करने के लिए स्वतः सीख जाइए। निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए, ठीक है। Calcium hydroxide plus carbon dioxide, calcium carbonate और जल। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हो गया, कैल्शियम ये कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, सी ए सी ओ थ्री हो गया, एच टू हो गया। दूसरा बोल रहा है क्या, zinc plus silver nitrate, zinc nitrate और सिल्वर बनाता है। ये देखिए जिंक हो गया और ये क्या हो गया, सिल्वर नाइट्रेट, क्या बनाया, जिंक नाइट्रेट बनाया और सिल्वर बना दिया। एल्युमिनियम को, एल्युमिनियम प्लस कॉपर क्लोराइड, ये हो गया एल्युमिनियम, ये आपका कॉपर क्लोराइड हो गया। क्या बनाया ये आपका, एल्युमिनियम क्लोराइड बनाया और क्या बनाया, कॉपर बना दिया। फिर क्या है यहाँ पर देखिए, ये बेरियम क्लोराइड है और ये पोटासियम सल्फेट है। क्या बनाया ये, बेरियम सल्फेट बनाया और पोटासियम क्लोराइड बनाया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं हम लोग। निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए संतुलित अभिक्रिया समीकरण लिखिए एवं अभिक्रिया का प्रकार भी लिखिए, किस प्रकार का ये अभिक्रिया है। यहाँ देखिए पोटासियम ब्रोमाइड, क्या कहते हैं, पोटासियम ब्रोमाइड है और प्लस बेरियम आयोडाइड है, ठीक है। तो क्या बना रहा है ये, पोटासियम आयोडाइड बना रहा है और साथ साथ में क्या बना रहा है, बेरियम ब्रोमाइड बना रहा है। तो ये दो जगह दो विस्थापन इसमें हो रहा है, इसलिए ये क्या बनाया कहलाया, द्विविस्थापन कहलाया। एक तो ये के यहां पर विस्थापन हो रहा है, देखिए के बी आर है, ठीक है, तो के जो है वो आई ले रहा है इस दो, तो, और फिर क्या कर रहा है, बी ए क्या कर रहा है, वो बी आर टू ले रहा है। तो दोनों विस्थापन हो रहा है, पोटासियम भी कर रहा है विस्थापन और साथ साथ में बेरियम भी कर रहा है विस्थापन, इसलिए ये क्या हो रहा है, द्विविस्थापन कहलाया। अगला है जिंक कार्बोनेट से zinc oxide plus carbon dioxide, तो जिंक कार्बोनेट एक है, सिंगल है, लेकिन इसे दो बन रहा है, एक बन रहा है ZnO और CO2 बन रहा है, इसलिए इसको क्या करें हम लोग, वियोजन अभिक्रिया करें। चलिए अगला question, hydrogen chlorine hydrogen chloride. अब देखिए H2 plus C two दो है नहीं, लेकिन बन रहा है एक टू एच सी एल, संयोजन, इसमें क्या है संयोजन, H2 और Cl2 दोनों संयोजन हो रहा है इसमें, इसलिए इसको क्या कहें हम लोग, संयोजन अभिक्रिया कहें, ठीक है। मैग्नीशियम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो ये मैग्नीशियम हुआ या हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हुआ, दोनों क्या बना रहा है, मैग्नीशियम क्लोराइड बना रहा है और हाइड्रोजन बना रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, देखिए इसमें मैग्नीशियम जो है वो सी एल टू एच को हटा हटा रहा है और अपने जगह वहां पर बैठ रहा है, इसलिए इसको ये क्या हो गया, ये विस्थापित कर रहा है, इसका मतलब ये विस्थापन अभिक्रिया हो गया। अब है ऊष्माक्षेपी एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है, उदाहरण दीजिए। ऊष्माक्षेपी मतलब ऊष्मा देना, ऊष्माशोषी मतलब ऊष्मा लेना, एकदम नाम से स्पष्ट है, ऊष्मा छेप कर रहा है मतलब ऊष्मा हमें दे रहा है, ऊष्मा शोषी मतलब हमसे ले रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, जिस अभिक्रिया में उत्पाद के साथ ऊष्मा भी उत्सर्जित होता है उसे हम लोग ऊष्माक्षेपी कहते हैं। सी हुआ ओ टू हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड बना, तो ऊष्मा हमको दिया। जैसे हम लोग खाना खाते हैं ना, तो खाना खाने के बाद भी हम लोग देखते हैं क्या होता है, खाना जलता है, और जब खाना जलता है तो क्या होता है, ऊष्मा देता है, वो भी एक क्या है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। तो जिस अभिक्रियाओं में ऊष्मा का अवशोषण होता है उसे हम लोग ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं, नहीं कहते हैं। अब देखिए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, वर्णन कीजिए। अब देखिए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, तो श्वसन को, यह एक क्वेश्चन ये भी आता है, छूट गया है शायद, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, यहां पर क्या होना चाहिए, श्वसन होना चाहिए। श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, वर्णन कीजिए। तो श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं क्योंकि श्वास में ग्लूकोज का क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है, जिससे बड़ी मात्रा में ऊष्मा उत्पन्न होती है, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे कि हम लोग ये ग्लूकोज हुआ C six H twelve O six हुआ, और छह कार्बन मॉलिक्यूल क्या होता है इसमें मिलता है, और ये भोजन का पुण्य, यहाँ पर भोजन जलता है, समझे कि नहीं, और ये अभिक्रिया में काफी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होता है, और क्या बचता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे शरीर से बाहर निकल जाता है और जल निकलता है, और बहुत ही मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। अब देखिए वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जाता है, इस अभिक्रिया के लिए समीकरण दीजिए। वियोजन अभिक्रिया और संयोजन, देखिए कहता है ए से जब हम बनाएंगे क्या, बी प्लस सी, तो वो हो गया वियोजन, और जब ए और बी से बनेगा सी तो वो हो जाएगा संयोजन। मतलब एक से जब दो बन जाए वियोजन हो गया, और जब दो से एक बन जाए तो उसको हम लोग संयोजन अभिक्रिया कहेंगे।
लेसन में भी आप लोग को ये हम पढ़ाए थे। अब ध्यान दीजिए, वियोजन अभिक्रिया में एकल पदार्थ वियोजित होकर दो या दो से अधिक पदार्थ बनाते हैं। यह अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है, क्योंकि संयोजन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक नया पदार्थ बनाते हैं। यहाँ देखिए वियोजन में कैसे हुआ, सी ए सी ओ थ्री हुआ, ये सिंगल है, लेकिन टूट गया, ये सी ए अलग हो गया और सी ओ टू अलग हो गया, ये सी ए ओ हो गया और सी ओ टू अलग हो गया, दो बन गया। लेकिन यहाँ देखिए क्या हो रहा है, सी ए ओ और एच टू ओ दो है, लेकिन दोनों मिलकर क्या बना रहा है, C A O H whole two बना रहा है। नहीं तो यहाँ पर क्या बना रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना रहा है। तो इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि ये हुआ आपका हुआ वियोजन अभिक्रिया और एक हुआ संयोजन अभिक्रिया। अब देखिए विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या अंतर है, इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। देखिए जब कि जब कोई तत्व दूसरे तत्व से संयोग करके क्या होता है, उसे विस्थापित कर देता है, तो उसको हम लोग विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। और द्विविस्थापन अभिक्रिया में क्या होता है, दो अलग अलग परमाणु या परमाणुओं का समूह का आपस में आदान प्रदान होता है, बदला बदली होता है, उसे हम लोग द्विविस्थापन कहते हैं। इसमें तो जैसे सी यू एस ओ फोर हुआ तो सी यू एस ओ फोर और जेड एन, तो जेड एन जो है वो सी यू को विस्थापित करके अलग कर दिया और जेड सी यू की जगह पर बैठ गया, तो इसको हटा दिया, इसका मतलब विस्थापन हो गया, तो ये सिंगल विस्थापन हुआ। लेकिन यहाँ क्या क्या बदला बदली, एन ए टू जो है ये सी एल को ले लिया और बी ए जो है वो एस ओ फोर को ले लिया, ये एस ओ फोर को ले लिया, तो दोनों बदला बदली कर लिया, डबल हो गया विस्थापन, इसीलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, डबल विस्थापन कहते हैं। इसको हम लोग क्या कहते हैं, द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। चलिए तेरहवां में बोल रहा है क्वेश्चन में कि सिल्वर के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु द्वारा विस्थापित किया जाता है, इस प्रक्रिया के लिए अभिक्रिया लिखिए। यहाँ देखिए ए जी एन ओ थ्री हो गया, सिल्वर नाइट्रेट हो गया और कॉपर, तो क्या बन गया, कॉपर नाइट्रेट बन गया और सिल्वर जो है वो फिर अलग हो गया, यही अभिक्रिया इसका होगा। अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर समझाएं किसे हम अवक्षेपण कहते हैं। देखिए ऐसी अभिक्रिया जिसमें अविलय लवण प्राप्त होता है उसे हम लोग अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं, मतलब कुछ अवशेष उसमें बच जाता है। जैसे यहाँ हुआ हम लोग देखते हैं ना कि N A C O three देख रहे हैं और C A C L two देख रहे हैं, तो क्या बनता है इससे, सी ए सी ओ थ्री बनता है और साथ साथ में टू एन ए सी एल बनता है, बनता है ना। तो इस प्रकार की अभिक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, अवक्षेपण अभिक्रिया कहते हैं। देखिए ऑक्सीजन के योग या ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए, प्रत्येक के लिए दो उदाहरण दीजिए। ठीक है, ध्यान दीजिए।
यहां बोल रहा है आपका कि उपचयन है और अपचयन है। तो उपचयन क्या हुआ? तो जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन का योग या हाइड्रोजन का ह्रास होता है उसे हम लोग अपचयन उपचयन कहते हैं। उपचयन में ऑक्सीजन का योग, हाइड्रोजन का ह्रास, ये आपको थोड़ा याद रखना होगा, ठीक है। यहाँ देखिए Mg है और O2 है, तो यहाँ क्या बन रहा है? MgO बन रहा है, मतलब यहाँ मैग्नीशियम ऑक्सीकृत होकर मैग्नीशियम ऑक्साइड बना रहा है। और दूसरा देखिए यहाँ पर है टू सी यू है और O है, तो क्या बनाता है? CuO बनाता है और उष्मा इसमें रिलीज होता है। तो ये हुआ आपका दो प्रतिक्रिया इसमें। दूसरा कहता है कि अपचयन अभिक्रिया, जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास या हाइड्रोजन का योग होता है उसे हम क्या कहते हैं? अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। तो कॉपर ऑक्साइड अपचयित होकर कॉपर बन जाता है, यहाँ जिंक ऑक्साइड से अपचयित होकर जिंक प्राप्त हो जाता है। तो ये दो उदाहरण आप लिख सकते हैं इसमें, ठीक है। अब देखिए दूसरा बोल रहा है एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एक्स एवं उस काले रंग के यौगिक का नाम बताइए। ध्यान दीजिए क्या बोल रहा है कि एक भूरे रंग का चमकदार तत्व है जिसको एक्स है, कुछ नाम नहीं दिया गया है, उसको वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एक्स एवं उस काले रंग के योग, यौगिक का नाम बताइए। तो भूरे रंग का तत्व एक्स क्या है? कॉपर है, जिस पर कॉपर ऑक्साइड की काली परत चढ़ जाती है। कॉपर को गर्म करने पर क्या होता है? देखिए टू सी यू है और ऑक्सीजन, तापमान ताप किए गर्म किए तो क्या है? टू सी यू ओ हो गया। तो ये जो हो गया कॉपर जो हो गया वो भूरे रंग का तत्व है, और ये जो है काले रंग का तत्व वो क्या है? सी यू ओ है, ठीक है। कॉपर ऑक्साइड ब्लैक होता है। लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं, क्यों रंगते हैं? कोई भी ग्रिल त्रिल होता है इसको हम लोग क्यों रंगते हैं? तो लोहे की वस्तुओं को पेंट किया जाता है क्योंकि यह उनमें जंग लगने से उसे रोकता है। पेंट करने पर नमी और वायु से लोहे का संपर्क टूट जाता है और इस प्रकार जंग नहीं लगता। बहुत सिंपल है क्वेश्चन ये, तो आप लोग सब जानते ही होंगे, नहीं। अब है तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? देखिए तेल और वसायुक्त पदार्थ जो होता है वो क्या होता है कि अगर अधिक दिन तक खुले में या हवा के संपर्क में अगर रहेगा ऐसे ही तो क्या होगा कि उसमें से स्मेल, गंध आने लगता है। उसी गंध को दूर करने के लिए क्या करते हैं, उसमें हम नाइट्रोजन लगा देते हैं। देखिए आंसर देखिए इसका, खाद्य सामग्रियों को संग्रहित करने वाले थैलियों में से ऑक्सीजन हटाकर उसमें नाइट्रोजन जैसे कम सक्रिय गैस से युक्त कर देते हैं ताकि उसका उपचयन न हो सके, उसमें गंध न आ सके, क्योंकि तो ऑक्सीजन बहुत क्रियाशील होता है लेकिन नाइट्रोजन जो है वो बहुत ही निष्क्रिय होता है, बहुत ही उसमें अधिक वो उसमें कुछ प्रतिक्रिया नहीं होता है, इसीलिए उसको हम लोग इस खाने के वाले पैकेट में डालते हैं, ठीक है।
अब देखिए, निम्नलिखित पदों का वर्णन कीजिए तथा प्रत्येक के एक एक उदाहरण दीजिए। संक्षारण क्या हुआ? जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तब यह संक्षारित होता है और इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। चांदी के ऊपर काली परत व तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना संक्षारण के अन्य उदाहरण हैं। उदाहरण हो गया ये। दूसरा आपका क्या है? विकृत गंधिता। तो बोलता है वक्रत गंधिता क्या हुआ? तो वसायुक्त अथवा तैलीय खाद्य सामग्री जब लंबे समय तक रखा जाता है तो उसमें प्रयुक्त तेल और वसा उपचयित होकर विकृत गंधिता हो जाती है। जैसे मक्खन को लंबे समय तक खुला छोड़ने पर उसके स्वाद एवं गंध में क्या होता है? परिवर्तन आ जाता आता है ना। तो इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि ये पूरा लेसन का क्वेश्चन आंसर आपका समाप्त हुआ। और अब अगले क्लास में आप लोग का हम फिर नया अध्याय शुरू करेंगे। इसको आप लोग ढंग से पढ़िए, ढंग से इसका तैयारी कीजिए। Okay, thank you.